पाँच दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे का वो दिन याद कर आज भी ड्राइवर दीपक कुमार सहम जाता है, क्योंकि 5 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की भीड़ ने पीट पीट कर हत्या कर दी थी और उसमें जो मुख्य आरोपी थे आज उनको छोड़ा जा रहा है। दरअसल आनंद मोहन की रिहाई की चर्चा के बीच ही 5 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे की तारीख भी फिर से जिंदा हो उठा है। कहा जाता है कि गुजरा समय वापस नहीं आता है, लेकिन वो गुजरा समय उन लोगों की आंखों में रह रह कर लौट रहा है जो डीएम जी कृष्णैया की बर्बर हत्या के गवाह थे। उस हत्या के जिसने एक ईमानदार डीएम को पत्थरों से कूचा गया। इसके बाद उसकी मौत को पुख्ता करने के लिए उसके माथे में गोलियां उतार दी गई। तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की हत्या के दोषी बाहुबली आनंद मोहन सिंह जल्द ही जेल से रिहा हो जाएंगे। दरअसल बिहार सरकार ने पिछले दिनों जेल मैनुअल में जो संशोधन किया है, उससे उन्हें राहत मिलने जा रही है। उन्नीस सौ चौरानवे में जब जी कृष्णैया की हत्या हुई थी, तब वो गोपालगंज के डीएम थे। 35 वर्षीय जी कृष्णैया की हत्या कैसे हुई, इस सवाल पर जवाब जानने के लिए 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे की तारीख में चलना होगा। उस दिन उत्तर बिहार का एक कुख्यात गैंगस्टर छोटन शुक्ला की हत्या कर दी गई थी। हत्या से मुजफ्फरपुर इलाके में तनाव फैल गया था और लोग सरकार और पुलिस से खासे नाराज थे। 5 दिसंबर को हजारों लोग छोटन शुक्ला का शव सड़क पर रखकर प्रदर्शन कर रहे थे। उसी समय गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया एक विशेष बैठक में शामिल होने के बाद अपने गोपालगंज लौट रहे थे। उन्हें इस बात की जानकारी नहीं थी कि आगे हाईवे पर हंगामा हो रहा है। उनकी कार जैसे ही प्रदर्शनकारियों के करीब पहुंची तो सरकारी कार देखकर लोग भड़क गए। उन लोगों ने कार पर पथराव शुरू कर दिया। डीएम जी कृष्णैया भीड़ को यह बताने की कोशिश कर रहे थे कि वे गोपालगंज के डीएम हैं, मुजफ्फरपुर के नहीं हैं, लेकिन किसी ने उनकी नहीं सुनी। भीड़ ने उन्हें कार से बाहर खींच लिया और पीट पीट कर उन्हें मार डाला। इस दौरान उसके सर पर भी गोली मारी गई थी। जी कृष्णैया की इस दर्दनाक हत्या ने बिहार ही नहीं पूरे देश में सनसनी फैला दी थी। आरोप था कि डीएम की हत्या करने वाले उस भीड़ को कुख्यात बाहुबली आनंद मोहन ने ही उकसाया था। आनंद मोहन सिंह को 2007 में फांसी की सजा सुनाई गई। 2008 में हाईकोर्ट ने फांसी की सजा को उम्र कैद में बदल दिया। गौरतलब है कि आनंद मोहन अभी उम्र कैद की सजा काट रहे हैं, लेकिन पिछले दिनों वो पैरोल पर बाहर आ गए थे। दरअसल उनके बेटे की सगाई थी। हालांकि नीतीश कुमार ने जेल मॉड्यूल में कुछ ऐसा बदलाव कर दिया जिससे वह अब जेल से बाहर आ जाएंगे। साथ ही उनके साथ 26 और बंदियों को बिहार सरकार राहत देते हुए बाहर कर रही है।